नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का चैनल पर हार्दिक स्वागत है। प्यारे विद्यार्थियों, कक्षा सात के लिए अर्द्धवार्षिक परीक्षा प्रश्न पत्र और विषय गणित है जिसको हल कर दिया गया है। पहले जो वीडियो अपलोड किया था उसमें सीधा प्रश्न पत्र बताया था, अब आपका हल किया हुआ है। तो प्यारे विद्यार्थियों, हम इसको पढ़ना शुरू करते हैं। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटे का निशान दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। पहला प्रश्न, समीकरण तीन एम माइनस चौदह बराबर चार में एम का मान होगा तीन, चार, पाँच और छः। देखो तीन एम माइनस चौदह बराबर चार आ जाते हैं, तो देखो अट्ठारह तीन इंटू छः यानी आपका डी उत्तर हो गया, डी छः। अच्छा, ये डी आगे लिखा भी हुआ है। प्रश्न नंबर दो देखिए आपका क्या है, दो नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। प्रथम पांच पूर्ण संख्याओं का माध्यम ज्ञात कीजिए। प्रथम पांच पूर्ण संख्याओं का माध्यम ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर है आपका प्रथम पांच पूर्ण संख्याओं का माध्यम है जीरो पॉइंट जीरो दो, अंश यहाँ है नहीं तो आपका डी उत्तर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। प्रश्न नंबर तीन, एक समबाहु त्रिभुज की भुजा तीन पॉइंट पाँच सेमी, इसका परिमाप होगा, तो उसका परिमाप होगा यानी तीन पॉइंट पाँच को तीन से गुणा कर दो तो दस पॉइंट पाँच सेमी, यानी सी हो गया आपका। प्रश्न नंबर चार, किसी त्रिभुज में मादि, मा, माध्यिकाओं की संख्या होती है एक, दो, तीन, चार, कितनी होती है? तीन होती है, सी। प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित आंकड़ों का माध्यक चौबीस, छत्तीस, सैंतालीस, सत्रह, अठारह, पच्चीस, पंद्रह, तो इनका माध्यक होगा आपका चौबीस। कितना होगा? चौबीस, यानी ए उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर छः की ओर। प्रश्न नंबर छः आपकी स्क्रीन पर देखो क्या लिखा हुआ है छः नंबर प्रश्न में। एक आयत जिसकी लंबाई पाँच पॉइंट सात सेमी है और चौड़ाई तीन सेमी है का क्षेत्रफल होगा पंद्रह दशमलव इक्कीस वर्ग सेमी, आठ दशमलव सात वर्ग सेमी, सत्रह दशमलव एक वर्ग सेमी या दो पॉइंट सात वर्ग सेमी। यह है आपका सत्रह दशमलव एक वर्ग सेमी, यानी सी उत्तर है। प्रश्न नंबर सात देखिए, माइनस छत्तीस भाग माइनस चार ज्ञात कीजिए। नौ माइनस नौ माइनस अठारह या अठारह, तो माइनस माइनस क्या हो जाते हैं? प्लस हो जाते हैं, तो आपका उत्तर आ जाएगा नौ ए। आगे देखो प्रश्न नंबर आठ, माइनस बीस इंटू माइनस दो इंटू माइनस पाँच इंटू सात का गुणनफल ज्ञात कीजिए। तो ये हो जाएगा प्यारे विद्यार्थियों, माइनस माइनस तो प्लस हो गए, फिर एक और माइनस आ गया, फिर वापस माइनस हो गए, तो ये हो जाएंगे आपके चौदह सौ। कितने हो जाएंगे? चौदह, माइनस चौदह सौ, माइनस चौदह सौ, तो यानी ये बी उत्तर है। प्रश्न नंबर नौ देखिए, निम्नलिखित संख्याओं का बहुलक ज्ञात कीजिए। माइनस एक, एक, दो, चार, तीन, दो, एक, दो, दो, चार का बहुलक क्या होगा आपका?
इसका बहुलक है दो, इसका बहुलक क्या है दो, यानी बी उत्तर है आपका। प्यारे विद्यार्थियों, डिस्क्रिप्शन में WhatsApp group, Facebook page, Instagram, Twitter, Telegram channel का लिंक दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप हमारी सोशल साइट से जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको अन्य लिंक्स वगैरह मिल जाएंगे। ऐसा कोण ज्ञात कीजिए जो अपने पूरक कोण के समान हो। दसवां प्रश्न, जीरो डिग्री, पैंतालीस डिग्री, नब्बे डिग्री या इनमें से कोई नहीं। तो ये होता है आपका पैंतालीस डिग्री। कौन सा होता है? पैंतालीस डिग्री, यानी ब बी उत्तर है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दस नंबर प्रश्न के बाद ग्यारह नंबर प्रश्न, और ग्यारह नंबर प्रश्न से आपका शुरू होता है सारणी वाला प्रश्न। सारणी में दिए गए शब्दों में उचित शब्द का चयन करते हुए रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। तो नब्बे, तीन, नौ, समद्विबाहु, तीन, इनको देखो पहले ग्यारह नंबर में माइनस तीन इंटू माइनस कितना होगा बराबर सत्ताईस होगा, तो माइनस नौ होगा, तो माइनस नौ हो गया, यहाँ लिखा हुआ है रिक्त स्थान में, और इधर ये है। प्रश्न नंबर बारह, एक त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाओं की माप समान हो समबाहु त्रिभुज कहलाता है। कौन सा कहलाता है? समबाहु त्रिभुज कहलाता है। ये रहा समबाहु, ये कॉलम रिक्त स्थान में भर दो। प्रश्न नंबर तेरह, यदि दो कोण संपूरक है तो उनके मापों का योग कितना होगा? एक सौ अस्सी डिग्री। कितना होगा? एक सौ अस्सी डिग्री। प्रश्न नंबर चौदह, एक समबहुभुज की प्रत्येक भुजा की लंबाई दो दशमलव पाँच सेमी है, बहुभुज का परिमाप बारह दशमलव पाँच सेमी है। इस बहुभुज की कितनी भुजाएं हैं? तो पांच भुजाएं हैं। कितनी भुजाएं हैं उसकी? पांच भुजाएं हैं। आगे देखो पंद्रह नंबर, चार पॉइंट दो कोमा तीन दशमलव आठ और सात दशमलव छः का औसत है, तो इसमें होगा पाँच दशमलव दो होगा। कितना होगा? पाँच दशमलव दो होगा। तो प्यारे विद्यार्थियों, ये आपके रिक्त स्थान वाले प्रश्न थे। इसके बाद रिक्त स्थानों के बाद हम बढ़ते हैं अगले प्रश्नों की ओर। अगले प्रश्न है हमारे सत्य और असत्य वाले। कौन से प्रश्न है? सत्य और असत्य वाले। आपको सत्य और असत्य की खोज करनी है। एक दंड आलेख में दंडों की चौड़ाई असमान हो सकती है, असत्य बात है भाई। क्या है? असत्य बात है। प्रश्न नंबर सत्रह, किसी त्रिभुज की दो भुजाओं के मापों का योग तीसरी भुजा की माप से बड़ा होता है, ये बात क्या है? सत्य है। प्रश्न नंबर अठारह, दो भिन्नों का योग एक भिन्न होता है, ये प्रश्न भी आपका क्या है? सत्य है। प्रश्न नंबर उन्नीस, दो समांतर रेखाओं के बीच की दूरी प्रत्येक स्थान पर सदैव बराबर होती है, सत्य या असत्य? तो इसमें यह है सत्य। कौन सा है? सत्य। प्रश्न नंबर बीस, तीन दशमलव जीरो तीन प्लस जीरो दशमलव जीरो सोलह बराबर तीन दशमलव जीरो उन्नीस है, ये सत्य है असत्य? ये असत्य है। क्या है ये? असत्य है। तो इसमें देखो आपका सोलहवां असत्य है और बीसवां असत्य है, बाकी बीच के तीनों है वो क्या है? सत्य है। अठारह उन्नीस, सत्रह अठारह उन्नीस नंबर क्या है? सत्य है। आगे बढ़ते हैं इक्कीस नंबर प्रश्न की ओर। इक्कीस नंबर प्रश्न क्या है? देखो आपका कोण ए बी सी का सी एक समकोण है, यदि ए सी बराबर पाँच सेमी तथा बी सी बराबर बारह सेमी तो ए बी की लंबाई ज्ञात करनी है आपको।
कोण ए बी सी का सी एक समकोण है। जैसे मान लो आपने इस प्रकार से एक त्रिभुज बना लिया, ठीक है, इसमें त्रिभुज बना लिया आपने और ये सी कर दिया, ये ए कर दिया और ये आपने बी कर दिया। इसके बाद देखो यहाँ पर ए सी पाँच सेमी है, ये तो पाँच सेमी हो गई, और बी सी बारह सेमी हो गई, ये बारह सेमी हो गई, ठीक है। तो ये लंब तो हो गया आपका पाँच सेमी और आधार हो गया आपका बारह सेमी। अब आपको कर्ण ज्ञात करना है, ठीक है। तो आप इस सूत्र से आप, आपके पास जो गणित का सूत्र है उसके आधार पर आप कर लीजिए। अब देखो आपका <clears throat> बाईसवां प्रश्न है, एक्स का मान ज्ञात करना है आपको, ठीक है ना। एक्स कहाँ पर है देखो आराम से इसको, ये यहाँ पर एक्स, ये है एक्स, इस कोण का आपको मान ज्ञात करना है। तो आप यहाँ लिख दीजिए, ये बड़ा प्रश्न है, मैं पूरा हल करूँगा तो समय लग जाएगा। प्रश्न नंबर तेरह देखो क्या है, तेईस देखो, ज्ञात कीजिए दो बटा पाँच भाग एक बटा दो, दो चार बटा नौ भाग दो बटा तीन। तो इनको भाग देना है भाई, दो बटा पाँच भाग एक बटा दो, चार बटा नौ भाग दो बटा तीन। तो जैसे दो ये हो गए आपके पॉइंट चालीस भाग आपके पॉइंट जीरो पॉइंट पचास, दो बटा पाँच, दो सौ का पाँचवां भाग कितना हो गया, चालीस हो गए, और सौ का दो जीरो बटा पाँच, तो ये है आपका जीरो पॉइंट चालीस में से जीरो पॉइंट पचास गए तो आपके कितने बचे, अच्छा जीरो पॉइंट चालीस में जीरो पॉइंट पचास का भाग देना है, जीरो पॉइंट चालीस जीरो पॉइंट पचास। तो अब देखो दो शून्य हटाने के लिए इसको चालीस लिखेंगे और नीचे वाले को पचास लिखेंगे, जीरो से जीरो काट देंगे, फिर बचा चार बटा पाँच, तो कितने हो गए यहाँ पर चार बटा पाँच हो गए। इसी प्रकार से इसको भी आप हल कर लीजिए, इसको भी आप हल कर लीजिए। ये प्रश्न है, अगला प्रश्न ये है, उसके बाद हल कीजिए। चार एम प्लस तीन बराबर सोलह है।
भी आप देख लीजिए, देखो यहाँ पर m, m का मान कितना है, देखो चार एम प्लस एक प्लस तीन है, कितना है चार एम एक प्लस तीन, फिर बराबर सोलह। कैसे हो गए, तीन एक कितने हो गए, चार हो गए, फिर हो गया चार चार बराबर सोलह, तो चार को चार से गुणा कर दिया, सोलह बराबर सोलह हो गया। इस प्रकार से आपका ये हो जाएगा। अब ये है आपका इधर वाला, देखो माइनस दो एक्स प्लस तीन बराबर आठ है, तो इसको हम कल कर, हल करते हैं। देखो कैसे हल करते हैं, बी बराबर आठ माइनस के कितने हो तो बराबर आपके आठ हो जाएंगे। यहाँ पर एक तो प्लस का है, अब माइनस माइनस का ही होगा तब होगा, माइनस प्लस माइनस हो जाएंगे और फिर माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे आपके। तो अगर माइनस का एक है तो ये कितने हो गए भाई, माइनस का एक है तो माइनस का एक प्लस के तीन, माइनस एक प्लस तीन तो प्लस के चार हो गए ना, माइनस एक प्लस तीन तो प्लस के कितने हो गए, चार हो गए, है प्लस के नहीं माइनस के हुए। देखो माइनस दो और यहाँ x की जगह अपने माइनस एक मान लेते हैं, कितना मान लेते हैं एक, फिर प्लस तीन मान लेते हैं और बराबर आठ। अब देखो इसमें क्या हुआ, माइनस एक और माइनस तीन जुड़ के माइनस हो गए चार, कितने हो गए माइनस चार, और इधर है माइनस दो बराबर है आठ। अब देखो माइनस चार और माइनस दो इनको आपस में गुणा करेंगे, चार दो आठ, तो माइनस माइनस प्लस में हो जाएगा तो आठ हो गया ना। तो इस प्रकार से ये आप हल कर रहे हैं। अब देखो अगला पच्चीसवां प्रश्न है, ये भी आप हल कर दीजिए। x का यहाँ पर आपको मान ज्ञात करना चाहिए, यहाँ पर x है आपका। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखो सत्ताईसवां, राजू के पिता की आय राजू की आय की तीन गुने से पाँच वर्ष अधिक है। राजू की आयु ज्ञात, अच्छा राजू के पिता की आयु राजू की आयु के तीन गुने से पाँच वर्ष अधिक है। राजू की आयु ज्ञात कीजिए यदि उसके पिता की आयु चौवालीस वर्ष है। तीन गुने से भी पाँच वर्ष अधिक, क्या बताया गया है, तीन गुने से भी पाँच वर्ष अधिक। तो देख लो भाई तीन गुने से पाँच वर्ष अधिक है, तीन गुने से देखो उसके पिता की आयु कितनी चौवालीस, तीन गुने से पाँच वर्ष अधिक होगी तो चौवालीस में से पाँच घटा दो, पीछे बचे उनचालीस। अब तीन गुना बताया है तो उनचालीस में तीन का भाग दे दो बराबर तेरह, तो राजू की आयु कितनी होगी तेरह हो गई, ठीक है ना। राजू की आयु कितनी होगी तेरह वर्ष हो गई।
और राजू के पिता की कितनी है? चौवालीस वर्ष है। अब अपने आप बैठ जाएगा। देखो राजू के पिता की आयु राजू की आयु के तीन गुने से तीन वर्ष है, तो तेरह का तीन गुना कितना होता है? उनचालीस, और इससे पाँच वर्ष अधिक कर दो आप तो कितने हो गए? चौवालीस हो गए। तो इस प्रकार से इस प्रश्न को हल कर दो। उसके बाद अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित आंकड़े किसी कक्षा के छह विद्यार्थियों द्वारा छह सौ में से प्राप्त किए गए कुल अंकों को दर्शाते हैं, इन्हें एक दंड आरेख द्वारा निरूपित कीजिए। दंड आरेख के द्वारा आपको निरूपित निरूपित करना है। अमित को चार सौ पचास, अभिनव को पाँच सौ अंक मिले हैं, भानु को तीन सौ, दीपक को तीन सौ साठ, अंजलि को चार सौ और गीतिका को पाँच सौ। तो बढ़िया तरीके से आप इसे हल कर लेना, आप खुद कर सकते हैं या अपने अध्यापकों की सहायता से कर सकते हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों, आपका पेपर यहाँ पर कंप्लीट हुआ। आपने इस वीडियो को अंत तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद है। अन्य विषयों के भी हल सहित प्रश्न पत्र को अपलोड कर दिया जाएगा। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे का निशान दबाकर अन्य साथियों के साथ शेयर कर दीजिएगा। अगले पेपर में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।